काश मेरे हाथी तने लंबे होते कि मेरे सोते सोते अपनी चीज़े लेलू अपना हाथ बढ़ा कर मेरी दवाय खा सकती पंके की गती तियस ज्याद कर सकती लाइट की स्वीच चालू बंद कर सकती मैं अपने आपको बहुत लाचार में एसुस करती हूँ इश्वर ने मुझे ऐसा जीवन क्यों दिया बहु पगवान को प्रात्ना करो कि मुझे जल्दी अपने पास बुला ले मैं ऐसा जीवन नहीं जिना चाहती कितने साल हो गए मैं इसी बिस्तर पर पड़ी हुई हूँ तूज पर और अपने बैटे पर बोज बन गई हूँ एसा जीवन जीते जीते मैं ठक गई हूँ पगवान इतना नाराज हो गए है कि अब मेरी बात भी नहीं सुनते पता नहीं कब तक यहाँ पर मैं पड़ी रहूंगी मीरा देवी ने अपने बहु मुस्कान से कहा मुस्कान का व्यक्तित्व अपने नाम की तरह ही खुश्नुमा था कभी कभी उसकी सास आदे घंटे में पाच बर बुलाती है वो बिना मू बीगाडे उनका सारा काम करती है रात होते होते वो ठक जाती है पर अपने मू से उफ तक नहीं निकलने देती मुस्कान का एक छोटा सा बिजनेस है जो वो घर से ही संभालती है मीरा देवी की ये बात सुनकर उसने कहा मा आप एसा क्यों कह रही हो क्या मेरे काम में कुछ कमी आ गई मुझसे नारस हो क्या क्या में आपकी बेटी नहीं अगर बेटी हूँ तो बेटी से काम करवाने के लिए क्या शर्म आप चाहा कर तो सिडियों से ने गिरे थे बढ़ती उम्र में गिरने पर थोड़ा सा कस्ट होता है देखना आप जल्दी ठीक हो जाएंगे और पहले की तर चलने फिर ने लगेंगे मुझे बुलाने के लिए आपको सोचने क्या वशकता नहीं है कभी भी बुला सकते हो अगर आप रात को भी मुझे फोन करेंगे तो मैं नीचे आ जाओंगी तीन साल पहले मीरा देवी मंदिर से पुझा करने के बाद सिडिया उतर रही थी तो उनका पेर फिसल गया और नीचे गीर पड़ी शरीर में कई चोटे आई थी डॉक्टर ने के दिया था कि वो अब कभी नहीं चल पाएगी फिर भी मुस्कान उन्हें विश्वास दिलाती रहती थी कि एक दिन वो चल पाएगे बहु तुम मुझे जुठा विश्वास दिला रही हो डॉक्टर ने मुझे कहा था कि मैं कभी नहीं चल पाऊंगी फिर भी हर रोज तुम दिन में तीन बार मुझे कहती हो कि मैं वापस चलूँगी अब तो बस मैं उपर जाने के दिन गिन रही हूँ मैं तुम्हें इतना परिशन होते हुए नहीं देख सकती तुम मेरा कितना खयार रखती हो वो सब लोग जानते हैं इसलिए तुम अपने बिजनेस में भी ध्यान नहीं दे पा रहे हो मुझे बहुत बुरा लग रहा है तुम के स्मित्ति की बनी हो आजकल कोई भी लड़की अपने सास ससुर की सेवा नहीं करती है वो अपने सास ससुर की आवाज सुनना तो दूर उनको देखती भी नहीं है बहुत बुलाने पर कभी आ जाती है और बाद में चिलाती है पिछले जनम में मैंने कई अच्छे कार्य किये होंगे इसलिए मुझे तुम मिली मीरा देवी रोते हुए बोल रहे थे पहले आप रोना बन किजिए मेरा बिजनेस अच्छा चल रहा है अगर आपको मेरी मदद करनी है तो चलना ही होगा मुसकार ने कहा मीरा देवी ने अपने आशो पोचे और बहु से कहा मैं चलूँगी, मैं जरूर चलूँगी मा बताओ आपने मुझे क्यो बुलाय था मुसकार ने पुछा आज मुझे ठंड लग रही है पंखा थोड़ा सा कम कर दो और मुझे ब्लैंकेट दे दो मीरा देवी ने कहा मैं सब कर दूँगी पर इससे पहले मैं आपका बुखार चेक करूँगी इतना कहिकर मुसकार अपने कमरे से थर्मोमेटर लाती है और मीरा देवी का बुखार चेक करती है मीरा देवी को 102 डिगरी बुखार था मुसकार ने तुरंत डॉक्टर को फोन करके बुलाया और दवा दिलवाई दवाई देने के बाद मुसकार ने कहा आप थोड़ी देर आराम करलो शाम का नाश्ता मैं आपके कमरे में ही लेकर आऊँगी दोनों मा बेटी मिलकर बेटकर खाएंगी इतना कहिकर मुसकार ने बजन सुना कर मीरा देवी को सुला दिया शाम के साड़े पाच बजे मुस्कान चाय नाश्ता लेकर मा के कौने में जाती है वो पहले बुखर चे करती है तापमान अब कम हो गया था दोनोंने मजे से नाश्ता किया मीरा देवी अपने दर्द से बहुत परेशान थे कभी कभी अपने बहु बेटे पर गुसा भी कर देते है बहु बेटे ने कभी भी कोई शिकायत नहीं की क्योंकि वो अपनी मा का दर्द समझते थे मीरा देवी का बड़ा बेटा मोहित दुसरे शेहन में रहता है पत्नी का मिजाज गर्म था इसलिए घर का मा होल खराब हो रहा था क्योंकि वो अपनी सास की जिम्मेदारी नहीं लेना चाती थी आजादी से कुमना चाती थी बड़ी बहु के कारण घर का मा होल पिगड रहा था इसलिए बेटे के शादी बचाने के लिए मीरा देवी ने खुद उन लोगों को अलग रहने के लिए के दिया मीरा देवी का छोटा बेटा मोहन जिसका पार्टनरशिप में तेल का होलसल का बिजनस था पर समय का चक्र कि उसके पार्टनर ने मोहन को धोखा दिया और सारा बिजनस अपने नाम कर लिया मोहन अब सोच रहा था कि क्या किया जाएं क्योंकि वो रातो राज सड़क पर आ गया था मोहन को मुसिबत आने केर लिया था पीता जी के इलाज में उसने कई रुपे कर्च कर दिये पर अपने पीता जी को वो बचा नहीं सका पत्नी के गेह ने गिर भी रखा हुआ था अब मोहन मामुली नौकरी करने लगा था और इसी में घर चल रहा था एक दिन सुबह सुबह मुस्कान के मुबायल की गंडी बजी मुस्कान ने फोन उठाया तो उधर से गबराय हुई आवाज में उसके पापा बोले बेटी तेरे भाई पवन की टूवीलर को किसी कार ने टकल मर दी उसके एक पेर में गंबिर चोट आई है डॉक्टर ने बटाया है कि उसे ठीक होने में दो से तीन महिने लगेंगे पेरों में रोड़ भी लगानी पड़ सकती है लाख रुपे तक का खर्चा आएगा मुस्कान का भाई फेक्टरी में काम करता था उस फेक्टरी के मालिक ने उसे एडवांस नहीं दिया पापा ने मुस्कान से कहा मेरे पास एक भी रुप्य नहीं है जितने रुपे थे तेरी मा के इलाज में चले गई मेरे एक काम करता हो अपनी दुकान को गिर्वी रख देता हो मुस्कान रोते हुए बोली पापा मेरे ससुराल के स्थीती अब जानते हो न काश मैं आपके मदद कर सकती मेरी हाला तैसी नहीं है कि मैं आपके कोई मदद कर पाओ और अभी तो इतनी इंकम भी नहीं है कि कुछ बचा सकू। मुस्कान की सास सब सुन रही थी। उन्होंने मुस्कान को इशारे से कहा कि वो बात करेंगी। मेरा देवी ने कहा, समधी जी आप पैसे की चिंता मत करना। पवन का इलाज अच्छे अस्पिताल में करवाई है। कल मैं अपने बहु बैटे को आपके पास रूपे लेकर बेश दूगी। पैसे का इंतिजम हो गया है। मा जी, पैसे का इंतिजम कैसे होगा। इनके पास इतने पैसे नहीं है। वे इतने पैसे कहां से लाएंगे। मीरा देवी ने मुस्कान से एक संदुख खुलवाया। जिसमें अपने पती की यादों का पीटा रहा था। इसमें से सोने की दो बाली और मंगल सुत्र मुस्कान के हाथों में ठमा दिया। और कहां बहु इसे बेच दो और अपने भाई का इलाज करवाओ। मुस्कान रोने लगी। ये पापा जी की निशान नहीं मैं इसे कैसे बेच सकती हूँ। तब मीरा देवी ने कहा, मैं तुम्हें अपनी बेटी मानती हूँ। तुम मेरी कितने सालों से सेवा कर रही हो, मैं कभी गुसे से बोल देती हूँ। पर फिर भी तुम कुछ नहीं कहती हूँ। मेरा बेटा कभी-कभी गुसा करता है, तो उसे भी तुम रोक लेती हो। तेरे पापा जी तो परलोग चले गए, अब इस मंगल सुत्र का मैं क्या करू। ये मेरे लिए साधरन गहना ही है। इस मंगल सुत्र के बारे में नहीं, अपने भाय के बारे में सोचो। मेरा आशिरवाद तेरे भाय के साथ है, वो जल्दी ठीक हो जाएगा। मुस्कान मीरा देवी को गले लगा कर रोने लगी, और खुशी के आशू चलक उठे। बीना कुछ कहे मीरा देवी ने किछना कुछ कर दिया। अगर किसी भी बहु को बेटी जैसा प्यार चाहिए, तो उनको भी अपने साध ससुर को माबाप मानना ही होगा। उन लोगों के लिए हम जो कुछ भी कर सकते हैं, वो कम है। दोस्तों, इस वीडियो को लेकर आपके क्या राहे है? नीचे कमेंट करके जरू बताएगा। अगर आपको इए वीडियो अच्छा लगा हो, तो उस वीडियो को लाइक करिएगा, शेर करिएगा ज़्यादा ज़्यादा लोगों तक और ऐसे और पींस्पिन नेशनल वीडियो के लिए सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को और फेस्बूक पर फोलो करें ह तुमारे पेच को धन्यवाद